नमस्ते दोस्तों, आप लोगों को स्वागत है मेरे चैनल Mtech Mona World पे। दोस्तों, आज से शुरू हो रहा है नवरात्रि, तो आप सभी को मेरी तरफ से नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं हैं। दोस्तों, आज हम लोग बात कर रहे हैं नवरात्रि के बारे में, यानी कि माँ दुर्गा के नौ रूपों के बारे में, और इन नौ रूपों में कौन सी देवी से हम लोग को कौन सा वरदान मिलता है, आज हम लोग उसी के बारे में बात कर रहे हैं। तो दोस्तों चलिए आज हम लोग इसी के ऊपर बात करते हैं। माँ अम्बे, माँ दुर्गा, माँ भगवती, चाहे नाम कोई भी हो, पर इन नौ दिनों में वो भरपूर आशीष देती है। नौ दिनों की नौ देवियाँ अपने विशेष आशीर्वाद के लिए जानी जाती है। तो आज हम लोग उसी देवी के ऊपर कौन से वरदान हमें मिलता है, तो आज हम लोग उसी के ऊपर बात कर रहे हैं। शैलपुत्री, माँ दुर्गा का प्रथम रूप है शैलपुत्री। पर्वतराज हिमालय के यहाँ जन्म होने से इन्हें शैलपुत्री कहा जाता है। नवरात्रि की प्रथम तिथि को शैलपुत्री की पूजा की जाती है। इनके पूजन से भगवान भक्त सदा धन धान्य से परिपूर्ण रहते हैं। ब्रह्मचारिणी, माँ दुर्गा का दूसरा रूप है ब्रह्मचारिणी। माँ दुर्गा का ये रूप भक्तों और साधकों को अनंत कोटि फल प्रदान करने वाली है। उनकी उपासना से तप, त्याग, वैराग्य, सदाचार और संयम की भावना जागृत होती है। चंद्रघंटा, माँ दुर्गा का तीसरा स्वरूप है चंद्रघंटा। इनकी आराधना तृतीया को ही की जाती है। इनकी उपासना से सभी पापों से मुक्ति मिलती है। वीरता के गुणों में वृद्धि होती है। स्वर में दिव्य अलौकिक माधुर्य का समावेश होता है, वो आकर्षण बढ़ता है। कुष्मांडा, चतुर्थी के दिन माँ कुष्मांडा की आराधना की जाती है। इनकी उपासना से सिद्धियों निधियों को प्राप्त कर समस्त रोग शोक दूर होकर आयु व यश में वृद्धि होती है। स्कंद माता, नवरात्रि का पांचवा दिन होता है स्कंद माता की उपासना। मोक्ष के द्वार खोलने वाली माता परम सुखदाई है। माँ अपने भक्तों की समस्त इच्छाओं की पूर्ति करती है। कात्यायनी, माँ का छठवां रूप है माँ कात्यायनी का रूप। छठे दिन इनकी पूजा अर्चना की जाती है। इनके पूजन से अद्भुत शक्ति का संसार होता है। कात्यायनी साधक को दुश्मनों का संहार करने में संयम सक्षम बनाती है। इनका ध्यान गोधूली बेला में करना होता है।
कालरात्रि नवरात्रि की सप्तमी के दिन माँ काली रात्रि का आराधना की जाती है। इनकी पूजा अर्चना करने से सभी पापों से मुक्ति मिलती है, वो दुश्मनों का नाश भी होता है और तेज भी बढ़ता है। महागौरी देवी का आठवां रूप है माँ गौरी का। इनका अष्टमी के दिन पूजन का विधान है। इनकी पूजा सारा संसार करता है। महागौरी के पूजन करने से समस्त पापों का क्षय होकर चेहरे की क्रांति बढ़ती है, सुख में वृद्धि होती है, शत्रु शमन होता है। सिद्धिदात्री माँ सिद्धिदात्री की आराधना नवरात्रि की नवमी के दिन किया जाता है। इनकी आराधना से जातक अनिमा, लघिमा, प्राप्ति, प्रकाम, महिमा, ईशित्व, सर्व कामा वसंतता, दूर श्रवण, परकाया प्रवेश, वाक सिद्धि, अमरत्व, भावना सिद्धि और समस्त नव निधियों की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, आज हम लोगों ने जाना माँ दुर्गा की नौ रूपों के बारे में और नौ वरदान के बारे में। तो दोस्तों, आप लोग भी नवरात्रि का पालन कीजिए। माँ दुर्गा आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करे और सबको हमेशा खुश रखे और इन रोग बाधाओं से हमेशा दूर रखे। Jai mata di. आप लोग हमेशा ऐसे ही खुश रहो, सुखी रहो और ऐसे ही हमेशा हैप्पी रहो। धन्यवाद।